आज का वीडियो electric screwdriver के ऊपर है। तो इसको सिंपल भाषा में कहें तो पेच खोलने और कसने वाली मशीन भी इसको कहते हैं। तो ये उल्टी और सीधी दिशा में दोनों तरफ घूमती है। तो इसका wiring connection कैसे होता है और ये कैसे घूमती है, ये आज की वीडियो में जानेंगे। तो इसको मैं अभी चेक करके आपको दिखाता हूँ। तो देखिए, सबसे पहले इसमें बीट लगाना पड़ेगा। तो ये देखिए, इसके साथ ये एक छोटी वाली बीट आती है और एक बड़ी वाली बीट आती है। तो ये दो बीट इसके साथ आती है। इसको लगाने के लिए आपको सिंपल ये है, इसको पुश करना होगा, ऐसे ऐसे दबाएंगे और ऐसे दबा के इसको इसमें अंदर ऐसे डाल देना रहता है। और इसके बाद देखिए, ये इस तरीके से ये लग गया। अब ये इस तरीके से होगा, इतना घूमेगा, इससे ज़्यादा नहीं। अगर इधर घुमाएंगे तो ऐसे, इसका मतलब क्या है कि ये बिट लग गया है, बाहर भी नहीं निकलेगा जब तक ये दबाएंगे नहीं। निकालना हो तो ये दबा के निकल गया, इसको दबा के लगाना हो तो इसमें ऐसे डाल देंगे। अब देखिए लग गया। तो इस तरीके से इसको बीट लगाया जाता है। दोनों बीट ऐसे ही लगाएंगे, छोटी हो या बड़ी हो। अब देखिए, ये इसका बटन है, इसको दबाएंगे ये मशीन चलेगी। देखिए ये भी चलने लगी। ये अभी खोलने वाली मोड में है। देखिए अब इसको क्या करेंगे कि ये बैंड होता है, ये इसको पीछे कर देंगे तो ये अब पेंच को कसेगी, और इसको बैंड चेंज करेंगे तो ये खोलेगी। तो इस तरीके से काम करती है ये। अब ये उल्टी सीधी क्यों घूम रही है इसको आज समझेंगे और साथ में इसका wiring connection भी जानेंगे कि कैसे किया रहता है। तो इसके लिए इसको खोलना पड़ेगा। तो चलिए इसको खोल लेते हैं। तो ये मशीन को खोलने के लिए हमें चार पेंच खोलना पड़ेगा। देखिए, एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे है और एक यहाँ पे है। तो ये चार पेंच खोलेंगे तो ये मशीन खुल जाएगी। तो इसको खोल लेते हैं। अब देखिए, ये चारों पेंच खुल गया। एक टांगने वाला स्टैंड है, कहीं पे आप ऐसे इसको टांग देते हैं। तो इसको निकालना पड़ेगा। तो इसको आराम से ऐसे निकाल लेंगे। देखिए इस तरीके से निकल जाता है ये। और देखिए इसको आराम से ऐसे खोल लेंगे। देखिए खुल गया। अब इसको इस तरीके से देखिए ये सबको साइड कर लेते हैं। अब मैं थोड़ा सा इसको जूम कर लेता हूँ कि आपको क्लियर दिखे। अब देखिए, ये मोटर से दो वायर आई हुई है। ये मेन लीड का वायर है, ये यहाँ इस वाले स्विच पे यहाँ जुड़ रही है। देखिए दोनों वायर ये दोनों पॉइंट पे। उसके बाद एक वायर ये यहाँ से डायरेक्ट उठाया हुआ है, ये ब्लैक वाला यहाँ पे डायरेक्ट जुटा है। उसके बाद एक यहाँ से उठाया हुआ है, ये वाइट वाला वायर और ये यहाँ ये बैंड स्विच के बीच वाले पोल पे जुड़ा हुआ है दोनों वायर। उसके बाद यहाँ मोटर की वायर है दो, पीली वाली दोनों वायर मोटर की है जो आगे आगे वाले पोल पे जुड़ रही है। अब देखिए ये बैंड स्विच कैसे काम कर रहा है कि इसको जब आगे करेंगे तो ये पॉइंट बीच वाला जो है, ये बीच वाला पॉइंट और ये पॉइंट कनेक्ट होगा और ये पॉइंट और ये पॉइंट कनेक्ट होगा। अब जब स्विच को इधर करेंगे तो अब ये पॉइंट और ये पॉइंट कनेक्ट होगा और ये पॉइंट ये पॉइंट कनेक्ट होगा। और ये जब इधर कनेक्ट होगा तो इधर डिस्कनेक्ट हो जाएगा और जब इधर कनेक्ट होगा तो इधर डिस्कनेक्ट हो जाएगा। इस तरीके से काम कर रहा है ये। अब देखिए उल्टा सीधा चलने का कारण क्या है। वायरिंग तो ऐसे हो गया इसका, देखिए वायरिंग में कोई ज़्यादा वो नहीं है। अगर आपका ये मशीन से वायर टूट जाती है तो इस तरीके से आप जोड़ सकते हैं, वायरिंग बिल्कुल आसान है। अब देखिए कलाकारी उल्टा सीधा घूमने का कहाँ पे है कि देखिए यहाँ पे है, ये है डीसी मोटर, इसको डीसी सप्लाई मिल रही है। डीसी मोटर डायरेक्ट मोटर को सप्लाई जब मिलती है तो मोटर उल्टा सप्लाई दे दीजिए तो उल्टी घूमती है और सीधा सप्लाई दे दीजिए तो सीधी घूमती है। तो ये वही चीज़ यहाँ पे किया हुआ है कि इसको ऐसे बैंड से कनेक्शन किया हुआ है कि इसका सप्लाई उलट जा रहा है। अब समझिए कि उलट कैसे जा रहा है, तो देखिए इसको ध्यान से समझिए ये कैसे किया हुआ है। थोड़ा सा और मैं जूम कर लेता हूँ कि आप लोग को क्लियर दिखे। मान के चलिए कि यहाँ प्लस की सप्लाई आ गई तो ये चेंज नहीं होगा, ये जो सप्लाई है वो यहाँ प्लस है और यहाँ माइनस है, वो ये सेम रहेगा, चेंज यहाँ पे होता है। तो अगर मान के चलिए यहाँ पे प्लस है और यहाँ पे माइनस है तो ये पेंच को कसेगी तो यहाँ पे माइनस हो जाएगा और यहाँ पे प्लस हो जाएगा तो ये पेंच को खोलेगी। तो इस तरीके से ये उल्टा सीधा काम करती है कि यहाँ का सप्लाई चेंज हो जाता है, यानी यहाँ प्लस मिल रहा है तो माइनस हो जाता है और यहाँ माइनस मिल रहा है तो प्लस हो जाता है। तो इस चेंज होने के कारण इस मशीन का मोटर जो है वो उल्टा और सीधा घूमता है। तो इसी को समझना है कि देखिए कैसे ये चेंज हो जा रहा है। तो जैसे कि अभी जिस मोड में है तो सिंपल सा ये इधर है आगे की तरफ, तो अभी ये और ये कनेक्ट है, ठीक है। तो ये पॉइंट और ये पॉइंट कनेक्ट है सीधा, तो अभी ये प्लस वाला इसको प्लस मिल रहा है और ये माइनस वाला इसको माइनस मिल रहा है। तो अभी मान के चलिए कि ये पेंच कस देगी। अब खोलना होगा तो इस बैंड को इधर करेंगे तो अब क्या होगा कि ये प्लस की सप्लाई यहाँ आई और माइनस की सप्लाई यहाँ आई। तो देखिए चेंज कैसे हो जा रहा है कि जब हम आगे मोड में किए थे तो ये सीधा सीधा इसको प्लस मिल जा रहा था, लेकिन अब क्या हो गया कि ये पोल जो है इसमें कनेक्ट हुआ, तो अब ये प्लस वाला जो है प्लस यहाँ जो प्लस है अब इस पोल में कनेक्ट हो गया। तो ये देखिए इस प्रिंट से होके और यहाँ प्लस आ गया, जबकि यहाँ माइनस मिल रहा था तो अब यहाँ से ऐसे होके यहाँ प्लस मिलने लगा।
जब इधर कनेक्ट था तो सीधा सीधा माइनस मिल रहा था, लेकिन अब ये उल्टा हो जा रहा है, ये प्लस है जो यहाँ आया और ये इधर से माइनस मिला इस पॉइंट को। अब इसको जब इधर करेंगे तो ये माइनस है तो ये यहाँ कनेक्ट होगा, तो ये माइनस इधर से देखिए घूम के और यहाँ माइनस आया, तो ये सप्लाई उलट गया, यानी कि प्लस था तो माइनस हो गया ये, और ये माइनस था तो प्लस हो गया। तो इस तरीके से सप्लाई यहाँ चेंज होने के कारण ये मोटर उल्टा और सीधा दोनों तरफ घूमती है। तो इस तरीके से इसका वायरिंग किया जाता है और ये प्रिंट बना हुआ है, लेकिन आप इसको वायर जोड़ के भी कनेक्शन कर सकते हैं। अब इसकी फिटिंग कैसे करनी है वो समझ लीजिए। तो देखिए ये बैंड जो है इसका यहाँ पे घाट दिया हुआ है, देखिए ये घाट है, तो इसमें इसको बैठाना रहता है। देखिए आराम से इसमें इसको फंसा दीजिए इस तरीके से, ये हो गया। अब इसको यहाँ पे जो है ये लीड इसको इस तरीके से यहाँ पे देखिए इस तरीके से यहाँ पे बैठा देना है। देखिए अब ये बैठ गया, ये घाट में बैठ गया, ये भी यहाँ बैठ गया। आराम से कसना है, कोई तार वार ना टूटे, ठीक है। अब इस ढक्कन को यहाँ पे आराम से बैठा लेंगे। ये भी देखिए इसमें भी घाट है, तो ये बैंड वाले में घाट में आराम से बैठाएंगे। देखिए आराम से बैठ गया ये। इस तरीके से बैठा के पहले ये बड़ा वाला पेंच इसमें कस देंगे। ये देखिए, ये ध्यान रखना है कि इसके सामने ये वायर ना आए, कोई साइड में रखना है। अब देखिए ये इस तरीके से इसमें सामने करके यहाँ पेंच है जो, तो इसके सामने सामने करके और इस तरीके से बैठा लेना है। अब पहले इसको आप सेंटर में कर लीजिए। देखिए ये पेंच जो है ये सेंटर में करना है आपको। देखिए यहाँ आउट रह गया, इस तरीके से सेंटर में हो गया। देखिए ये तीनों सेंटर में आ गया। अब एक ही बार इसको टाइट नहीं करना है, बारी बारी से सबको टाइट करिए। तो देखिए अच्छे तरीके से बैठा के इसको ऐसे, और ये पेंच को कसेंगे, हो गया। उसके बाद इसको थोड़ा ढीला ही रखिए, अभी फुल टाइट नहीं करना है क्योंकि आपको मशीन को इधर उधर करना पड़ सकता है। देखिए अब इसको भी सामने करके इसमें भी पेच कस लेंगे, हो गया। उसके बाद इसमें कस लेंगे। अब तीनों को फुल टाइट कर देंगे। देखिए ऐसे तीनों को आप टाइट करेंगे बाद में।
ये हो गया, देखिए, ठीक है। अभी बैंड को आगे करेंगे, देखिए दोनों तरफ में चल रहा है। तो इस तरीके से ये काम करता है। तो यही था आज का वीडियो। आशा करता हूँ आप लोग को ये समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट जरूर करिए, मैं रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर करिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल घंटी को जरूर दबा लीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आगे भी जब अपलोड हो तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, thank you.